टेक्निकल ड्राइंग में आप लोग का स्वागत है आज हम लोग यह सम कर रहे हैं हमें रिट्टो सेम समस्ट्राउ करना है तो हम पहले क्या करेंगे यहां से 27 इसे मशीन ड्राइंग बोलते हैं या फिर रिड्राउ भी बोलते हैं तो पहले 27 और 37 मार्क कर दिया इसको लिखत सी तो एबी सी हो गया अभी क्या है बी से एक वर्टिकल लाइन है कितना उपर है 14 प्लस 27 सो बी से एक सीधा लाइन खीच लो यह मार्क कर दो 14 और उसकी ओपर 27 देखों तो यह हो गया यहां का लाइन उसके बाद इसको लिख देते हैं ओ ओ मिल गया हाँ है ओ से अगर हम देखें तो बहुत सारे रेडियस है तो पहले तो रेडियस 30 है वो कर देते हैं उसके बाद रेडियस 12 जो अंदर का सरकल है वो भी बना देते हैं यह दो हो गया उसके बाद रेडियस 60 वो भी सेम पॉइंट ओ से है इसके बाद यहां से 24 आप उसको लिखते हैं P और उसको लिखते हैं Q तो C से वर्टिकल लाइन बनाते हैं 24 मतलब 12 उपर जाके, sorry 14 उपर जाके बाद में वहां से 27, 27 तो P और Q मार्क करते हैं माद में P से सरकल बनाएंगे रेडियस 14 का उसके बाद यहां पर रेडियस बनाएंगे रेडियस से देखो जब आप छोटे सरकल बनाते हों तो आपको थोड़ा टाइम लग सकता है यह तो आप लोग प्रो सरकल भी यूज़ कर सकते हैं यह हो गया इसके बाद यह से हम कितना कट करेंगे 45 और पॉइंट ओ से 30 प्लस 45 75 हम लोग यहां से डिस्टेंस लेंगे 75 और से कट करेंगे 75 और यह से कट करेंगे 45 जहां पर मिलेगा वहां से रेडियस 45 और बात में यहां से होरिजॉंटल लाइन उसके बाद देखो यहां पर एंगल बना देते हैं 30 डिगरी का और यहां पर पर रेडियस 60 कट करना है तो उसे कट करेंगे 60 और वहां पर रेडियस 14 और रेडियस 10 के सर्कल बनाने है यह हो गया सर्कल 14 का और उसको यहां से ऐसे जॉइंट कर देंगे ठीक उसी प्रकार नीचे से भी ऐसे जॉइंट कर देंगे अभी क्या करना है हमें अंदर का रेडियस 10 बनाना है और से जॉइंट कर देंगे इसके बाद यह रेडियस 12 बनाना है तो उसके लिए क्या करेंगे इसको लिखते हैं और यह हो गया एम तो एम से कट करेंगे 14 प्लस 12 और ओ से कट करेंगे 30 प्लस 12 हम लोग लेंगे 42 वो से कट करेंगे और एम से कट करेंगे 26 और वो दोनों जहां मिलेंगे वहां से हम लोग तरह करेंगे रेडियस 12 अब उसके बाद यह हो गया एस अभी यहां पर सर्कल बनाना है इसको लिखते हैं पॉइंट एन टी तो अगर रेडियस 16 बनाना है तो एन से कितना कट करेंगे 14 प्लस 16 और क्यूं से भी 14 प्लस 16 दुनों जगा से 30-30 कट करेंगे और जहां पर भी मीट करेगा वहां से हम लोग रेडियस 16 बनाएंगे तो इस प्रकार से हमारा यह सम कंप्रीट हो गया अभी हमें सिप 4 हैचिंग लाइन्स बनानी है जो 45 गरी पे होती है देखें हमें पॉइंट T मिल गया और T से अभी हम लोग रेडियस 16 लेके ड्रॉ करे देखो अभी 45 डिगरी पर ऐसे लाइन बनाएंगे तो आशा करता हूं कि आपको इस सम समझ में आओगा अगला सम लेके मैं जल्दी लोटूंगा तब तक के लिए धन्यवाद हुआ है झाल झाल